HMD global ने भारत में अपना नया 5G smartphone Nokia X30 launch कर दिया है। हैंडसेट को सितंबर में ग्लोबल लेवल पर पेश किया गया था। कंपनी का कहना है कि फ़ोन का फ्रेम 100% रिसाइकल एल्युमिनियम और ब्रेक कवर 65% रिसाइकल प्लास्टिक से बना है। Nokia X30 का प्राइस और अवेलेबिलिटी। Nokia X30 के 8 GB RAM plus 256 GB storage variant की कीमत 48,999 रुपये रखी गई है। स्मार्टफोन क्लाउडी ब्लू और आइस वाइट कलर ऑप्शन के साथ आता है। हैंडसेट की प्री बुकिंग कंपनी की ऑफिशियल साइट और अमेज़न पर शुरू हो गई है। Nokia X30 5G की सेल 20 फरवरी से शुरू होगी। Nokia X30 specification. Display. Smartphone में 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ 6.43 इंच की अमोलेड डिस्प्ले दी गई है, जो फुल HD+ resolution offer करती है। प्रोटेक्शन के लिए Corning Gorilla Glass Victus use किया गया है। फ़ोन की पीक ब्राइटनेस 700 निट्स है। चिपसेट। स्पीड और मल्टीटास्किंग के लिए Nokia X30 5G में हाई परफॉर्मेंस के लिए एड्रेनो 619L GPU के साथ स्नैपड्रैगन 695 ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। स्मार्टफोन एंड्रॉयड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम पर वर्क करता है। सॉफ्टवेयर। स्मार्टफोन को एंड्रॉयड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम और स्टॉक एंड्रॉयड UI के साथ उतारा गया है। फ़ोन को 3 OS upgrade और 3 सालों तक मंथली सिक्योरिटी अपडेट्स मिलते रहेंगे। कैमरा। फ़ोन के रियर पैनल पर ड्यूअल कैमरा सेटअप मिलता है। इसमें 50 MP primary camera और 13 MP ultra wide angle camera दिया गया है। बैटरी। फ़ोन में 4200 mAh की बैटरी दी गई है, जो 33 वॉट फास्ट चार्ज को सपोर्ट करती है। कनेक्टिविटी। फ़ोन में 5G, WiFi, GPS, NFC, Bluetooth 5.1 और USB Type-C port के साथ सिक्योरिटी के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है।